Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे working of flat plate collector के बारे में कि आखिर में flat plate collector कैसे काम करता है, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको समझना होगा कि आखिर में flat plate collector होता क्या है। देख सकते हैं मैं नीचे में एक्सप्लेन करके बताइए लिखी हुई क्या है। Flat plate collector एक उपकरण है जो सौर ऊर्जा को इकट्ठा करता है और इस ऊर्जा से पानी तथा हवा को गर्म करने के लिए इस्तेमाल करता है। यह सौर तापीय उपकरणों का एक दिल है जिसमें घरेलू से लेके औद्योगिक क्षेत्रों में 90 डिग्री सेल्सियस तक पानी को गर्म किया जा सकता है। मतलब कहने का मतलब यही है कि flat plate collector एक तरह का उपकरण है जो सूर्य की ऊर्जा का उपयोग कोई भी अगर पानी है, कोई भी अगर हवा है तो उसको गर्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इस flat plate collector के अंदर एक प्लेट मतलब एक चपटी सी प्लेट लगी होती है जो सन की लाइट को अपने अंदर कलेक्ट कर लेती है, एक जगह इकट्ठा कर लेती है। अगर इसके अंदर कोई पानी को फ्लो करवाते हैं तो उसको गर्म कर देती है, अगर इसके अंदर कोई भी हवा को फ्लो करवाइएगा तो उसको भी गर्म कर देती है। खास तरह का इस डिवाइस का उपयोग सर्दी के मौसम में उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसका उपयोग उस जगह पर उपयोग करते हैं जहाँ पे कोई भी पानी को गर्म करनी है सर्दी के मौसम के लिए, ठीक है। ये 90 डिग्री तक पानी को गर्म कर सकती है आसानी से 5 से 8 घंटा के दौरान, ठीक है। ये एक दिन में कम से कम 100 लीटर से लेकर 200 लीटर तक पानी को गर्म कर सकता है, ठीक है। अगर इस डिवाइस का अगर रियल व्यू देखिएगा कुछ आपके सामने ऐसा नज़र आएगी, देख सकते हैं कुछ ऐसी होती है, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से इसके ऊपर टैंक भी लगी हुई है, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में कि आखिर में फ्लैट प्लेट जो कलेक्टर है कैसा बना होता है, आखिर में कौन सा इसके अंदर मटेरियल का flat plate का इस्तेमाल किया जाता है जो सन की लाइट को अपने अंदर कलेक्ट कर लेती है और किस तरह से इसके अंदर जो कोई भी वाटर है, कोई भी अगर एयर है फ्लो होती है तो उसको गर्म कर देती है, ठीक है। ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। इस flat plate collector को बनाने के लिए सबसे पहले आवश्यकता पड़ती है एक यहाँ हाउसिंग की, जिसको आप एक तरह का केसिंग भी बोल सकते हैं, जो यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप की होती है। देख सकते हैं कुछ ऐसा नजर आ रही है आपके सामने, ठीक है। ये जो हाउसिंग होती है एक तरह का थर्मल इंसुलेशन मटेरियल से बनाई जाती है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब एक तरह का थर्मल इंसुलेशन होती है, मतलब इसके अंदर जो भी यहाँ पे हीट यहाँ पे उत्पन्न होती है तो वो हीट को कंटिन्यू उतने ही टेम्परेचर में बनाए रखने के लिए एक तरह का थर्मल इंसुलेशन मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, जो यहाँ पे गर्म तापमान इसके अंदर रखती है, ठीक है। अब क्या होती है, इसके अंदर उपयोग किया जाता है एक तरह का ट्यूब का। देख सकते हैं यहाँ पे ट्यूब लगी होती है जो यहाँ पे 2 सेंटीमीटर की होती है, जो कॉपर की बनी होती है, ठीक है। इसी के अंदर यहाँ पे कोई भी अगर वाटर है फ्लो होती है, वही वाटर को यहाँ पे गर्म की जाती है यहाँ पे थर्मल इंसुलेशन मटेरियल के सहयोग से, जो यहाँ पे हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब करती है सन की लाइट के सहयोग से, ठीक है। अब क्या होती है, ये जस्ट ट्यूब के जस्ट उसके ऊपर में उपयोग किया जाता है एक तरह का ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब एक तरह का flat plate collector का इस्तेमाल किया जाता है। तो यही प्लेट एक तरह का सन की लाइट को अपने अंदर कलेक्ट कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है और जस्ट इसके नीचे में जो ट्यूब इस्तेमाल किया गया है, ये ट्यूब को भी यहाँ पे एक तरह का गर्म कर देती है और जो इसके अंदर पानी फ्लो होती है तो उसको भी गर्म कर देती है, ठीक है।
ये जो यहाँ पे लगी हुई है ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट, यहाँ पे एक तरह का मेटल का बना होता है, जो यहाँ पे खास तौर पे कॉपर का भी इस्तेमाल किया जाता है कहीं कहीं, और कहीं कहीं अल्युमिनियम का भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। जो अपने अंदर हीट को एब्जॉर्ब करने में बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है। मतलब हम पहले भी जानते हैं कि मेटल एक तरह का गुड कंडक्टर ऑफ हीट होती है, ठीक है। तो ये एक तरह का हीट को अपने अंदर कंज्यूम करने का, कलेक्ट करने का काम करती है, ठीक है। जो यहाँ पे जो यहाँ पे जो मेटल की जो बनी होती है, इसके ऊपर एक तरह ब्लैक रंग का कोटिंग कर दी जाती है, जो यहाँ पे ब्लैक होने के कारण क्या होती है, सन की लाइट को और भी ज़्यादा अपने अंदर कलेक्ट कर लेती है जल्दी से, ठीक है। और यहाँ पे हीट को यहाँ पे जल्दी से यहाँ पे ट्रांसफर कर देती है ट्यूब को, और ट्यूब यहाँ पे ट्रांसफर कर देती है यहाँ पे जो फ्लोइंग वाटर है उसको, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो हमारा हाउसिंग की जाती है एक तरह का रेक्टेंगुलर जो शेप की, ठीक है, इसको यहाँ पे क्या होती है, इसके अंदर टेम्परेचर कंटिन्यू ऐसे बने रखने के लिए एक यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है एक तरह का ट्रांसपेरेंट ग्लास कवर का, जिसे एक तरह का ग्लेजिंग भी कहते हैं, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर कवर की जाती है, ठीक है। ये पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट होती है, जिसके कारण क्या होती है, सन की लाइट यहाँ पर डायरेक्टली हमारा ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट के ऊपर पड़ सके और ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट यहाँ पे सन की लाइट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके, उसे कलेक्ट कर सके, ठीक है। तो इसी कारण इसे एक तरह का ट्रांसपेरेंट बनाई जाती है, ठीक है। ये जो ट्रांसपेरेंट जो ग्लास कवर होती है, हमारा जो ब्लैक एब्जॉर्बर जो प्लेट होती है, इसके बीच में एयर गैप छोड़ी जाती है, इसको एक तरह एयर गैप बोलेंगे, ठीक है। इस एयर गैप को इसलिए छोड़ा जाता है कि इसके अंदर जो यहाँ पे जो एक तरह का इंक्लोज जो यहाँ पे जो बॉक्स होती है, इसके अंदर जो भी टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज हो रही है सन की लाइट के सहयोग से, सोलर यहाँ पर रेडिएशन के सहयोग से, ठीक है, तो ये टेम्परेचर कंटिन्यू ऐसी बनी रहे, एक तरह का हीट यहाँ बना रहा है, ठीक है। अब क्या होती है, इस यहाँ पे सोलर कलेक्टर को अंदर पानी को भेजने के लिए एक तरह का कोल्ड वाटर इनलेट पाइप का इस्तेमाल किया जाता है। इसको एक तरह क्या बोलेंगे, कोल्ड वाटर इनलेट पाइप बोलेंगे, जो इसके अंदर ठंडा पानी या नॉर्मल पानी को कोल्ड वाटर को भेजी जाती है, जो आगे की ओर गर्म करती है, ठीक है। अब क्या होती है, यहाँ पे जो गर्म पानी उसको बाहर की ओर निकलने के लिए flat plate collector से यहाँ बनाया जाता है एक तरह का हॉट वाटर आउटलेट पाइप, ठीक है। इसके सहयोग से यहाँ पे जो भी यहाँ पे इसके अंदर जो पानी गर्म हो जाती है तो इसके सहयोग से बाहर की ओर निकल जाती है, ठीक है। तो इस तरह से flat plate collector की यहाँ पे पूरी तरह से कंस्ट्रक्शन हो जाती है, ठीक है। चलिए अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में flat plate collector कैसे काम करता है, आखिर में किस तरह से सन की लाइट के सहयोग से, सन की यहाँ पे रेडिएशन के सहयोग से यहाँ पे कोई भी यहाँ पे यहाँ पे वाटर जब फ्लो होती है तो उसको गर्म कर देती है, ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या काम करेंगे, ये जो हमारा जो डिवाइस है flat plate collector को इसे छत के ऊपर इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। छत के ऊपर इंस्टॉल इसे इस तरह से किया जाता है कि सन की लाइट इसके ऊपर कंटिन्यू पड़ सके, ठीक है। अब क्या काम करेंगे कि इसके अंदर कोल्ड वाटर को फ्लो करवाएंगे, ठीक है। कोल्ड वाटर को फ्लो करवाने के लिए एक यहाँ पर टैंक का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे एक तरह का वाटर टैंक बोलेंगे, जो यहाँ पे पानी को फ्लो करवाएगी हमारा flat plate collector के अंदर, ठीक है। और पानी को फ्लो करवाने के लिए नीचे में इस्तेमाल किया गया है कोल्ड वाटर इनलेट पाइप के सहयोग से इसके अंदर कोल्ड वाटर फ्लो होगी, ठीक है। पानी या कोल्ड वाटर फ्लो होते हुए जाएगी इसके अंदर, जो इसके अंदर इस्तेमाल किया गया ट्यूब का, ठीक है, ट्यूब के अंदर पानी चली जाएगी जो कॉपर की बनी हुई ट्यूब है, ठीक है। अब क्या होगी कि flat plate collector के ऊपर सन की जो लाइट है कंटिन्यू पड़ेगी, मतलब सोलर रेडिएशन कंटिन्यू इसके ऊपर आठ घंटा पड़ेगी, तो क्या होगी, कि एक तो सोलर जो रेडिएशन है एक तरह का डायरेक्ट पड़ेगी हमारा flat plate collector के ऊपर, ठीक है, और दूसरी एक तरह का डिफ्यूज रेडिएशन पड़ेगी, मतलब बादलों से टकरा के इसके ऊपर सन की लाइट पड़ेगी, ठीक है। क्या होगी कि ये flat plate collector के जस्ट ऊपर में इस्तेमाल किया गया है ट्रांसपेरेंट ग्लास कवर को, ठीक है। तो ये क्या काम करेंगे, जिसे एक तरह ग्लेजिंग बोलते हैं। तो जब सन की लाइट, जब सन की रेडिएशन जब पड़ती है तो ये पूरी तरीके से लाइट यहाँ पास हो जाती है। पास होने के बाद यहाँ पर नीचे की ओर एक तरह का हमारा जो इस्तेमाल किया गया है ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट में जाके यहाँ पर टकराती है, ठीक है। अब ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट क्या काम करती है, सन की जो रेडिएशन है अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, सन की लाइट अपने अंदर एब्जॉर्ब करके ये खुद को एक तरह का हीट कर देती है, मतलब एक तरह का ये मेटल की बनी होती है। हम जानते हैं कि गुड कंडक्टर ऑफ एक तरह का हीट, ठीक है। तो हीट को क्या काम करेगी, अपने अंदर को एब्जॉर्ब कर लेगी और पूरी तरह से हीट हो जाएगी, ठीक है। तो हीट होगी तो क्या काम करेंगे, अपने हीट को नीचे की ओर जो ट्यूब इस्तेमाल किया गया है जो कॉपर की बनी हुई है, जो इस, जिसके अंदर वाटर फ्लो हो रही है, तो उसको ट्रांसफ़र कर देगी, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से कोई हीट को ट्रांसफ़र कर दी ट्यूब को, और ट्यूब भी गर्म हो जाएगी। और ट्यूब क्या काम करेगी कि जो इसके अंदर जो कोल्ड वाटर फ्लो हो रही है उसको एक तरह का गर्म कर देगी, और यहाँ जो पानी जो गर्म होगी एक तरह लाइट वेट हो जाएगी। लाइट वेट होने के बाद ये क्या काम करेगी, उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी, और डेंसिटी जैसे कम होगी कि वो धीरे धीरे हमारा ऊपर की ओर एक तरह का इवापोरेट होकर हमारा वाटर यहाँ पे वाटर आउटलेट पाइप के सहयोग से बाहर की ओर निकल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे हॉट वाटर आउटलेट पाइप के सहयोग से हमें गर्म पानी मिल जाता है, ठीक है। ये जो साइकिल है हमारा जो flat plate collector के अंदर जो कोल्ड वाटर जाएगी फिर गर्म हो जाएगी, फिर थोड़ा सा फिर इसके अंदर कोल्ड वाटर जाएगी फिर गर्म हो जाएगी, ये आठ से दस बार ये साइकिल चलती है। और जिसके दौरान क्या होती है कि पूरी तरीके से पानी हमारा एक तरह का हीट हो जाती है, मतलब पूरी तरीके से गर्म हो जाती है, ठीक है। जो पानी को आप इस्तेमाल खाने पीने के लिए भी कर सकते हैं, खाना बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अदर काम अदर रिक्वायरमेंट से इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा flat plate जो कलेक्टर है इसके अंदर एयर गैप को इसलिए छोड़ा जाता है क्योंकि अंदर की जो टेम्परेचर है कंटिन्यू गर्म रह सके, ठीक है। जब सन की लाइट यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे जब ग्लेजिंग के ऊपर टकराती है और ग्लेजिंग से नीचे की ओर पास होकर हमारा ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट के ऊपर जाती है तो अंदर की जो टेम्परेचर है कंटिन्यू गर्म रह सके और हमारा गर्मी के कारण हमारा नीचे की ओर जो हमारा जो वाटर जो ट्यूब इस्तेमाल किया गया उसके अंदर पानी फ्लो हो रही है उसको जल्दी जल्दी गर्म रख सके और जल्दी जल्दी पानी को गर्म कर सके। इसी कारण इस यहाँ पे एयर गैप को छोड़ी जाती है कि अंदर की जो इनक्लोज जो यहाँ पे जो बॉक्स है, अंदर की जो सरफेस है वो गर्म ही रहे, ठीक है। और यहाँ पे जो ट्यूब को जल्दी से गर्म रखने के लिए इस थर्मल इंसुलेशन मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, जो पूरी तरह से ट्यूब को ढकी जाती है इस थर्मल इंसुलेशन के सहयोग से, जो यहाँ पे पूरी तरीका से हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब रख के ये ट्यूब को गर्म करती है, इसके अंदर पानी उसको भी गर्म करती है, जो हमारा हॉट वाटर आउटलेट के सहयोग से हमारा गर्म पानी जल्दी से मिल सके, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे flat plate collector यहाँ पे वर्क करता है, ठीक है। तो मुझे आशा है कि आपको flat plate collector के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू.